नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है ओमजी टेक्निकल चैनल में इस चैनल पे आप टेक्निकल से डीलेटली वीडियो देखतें और सीखतें आज की विडियो का टॉकित रहेगा सिलिंग फैन जोके घरों में आफिस में संगे होते हैं जिनसे हम हवा लेते हैं, चट के लगे होते हैं, हवा आती है, कई बारों तहरों SPIRE SLOW हो जाती है, उसमें हमें कापसित चेंज करने के अबशक्ता पड़ी उसको कैसे चेंज किया जाता है, उसका पूराwijा प्रोसेस के वीडियो में बाता है अगर आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखेंगे तो असानी से आप घर बैठे आप अपने पंके का सेल चेंज कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ हम आच चुके हैं अपने वर्कशोप की तरफ और हमारे पास है एक सीलिंग फैन को यह देखे इसमें शीलिंग फैन में चार तारें दी हुई हैं दो रेड़ कि अधिया दो प्लेक किसी भी सीलिंग फैन का कैपसिटर चेंज करने के लिए पहले उसकी continuity को चेक करते हैं अगर हमने continuity चेक करनी है तो पहले रेड को रेट से लगाएंगे ठीक है ना यह देखिए जो अगर आपको मैं दिखात हूँ यह बलग जे रेड करन लगा Megan लोग करने लगे और यह बल्क पर लगाया दोल windows अगर दोल से लगाया हूए शार तारों में continuity आ पसमें में दिया है जासे बल्क और रेड में तो मोटर के winding खराब है अगर यहां रेड़ और कर दो कर दो जो कम ग्वो कर रहा है वो श्टाटन की वैरिणिंग जो जाड़ा ग्लो कर रहा है और बरजने की वैर्णि之 और दोस्तो एक चेसे और में सिखाने जा रहा हूं लगाने से पहले हमको कॉमन बनाना पड़ता है ना तो इसमें से कोई भी दो तार ले लेंगे हम ऐसे एक ब्लैक और एक रेड इसको दोनों को एकठा करतेंगे आपने देखा हुआ कंपनी के पंक्खे में भी तीन तारे होती है तो कॉमन ऐसे ही बनाई जाती दोस्तों अंदर से ठीक है ना अभी यह दो तारे पड़गी इसको फिर से चेक करेंगे हम यह देखिए बलब गलोव करना जाए देखिए बलैक वाली में लगाया तो बलब इत कॉमन वाली तार में लगाना है एक रेड वाली में तार को जोड़ देंगे यह जोड़ देंगे हम बलैक वाली में ठीक है दोस्तों अब इसको हम से लेंट कि साहता से सप्लाइज देंगे पंख्यूमना चाहिए यह दखिए पंका गोमने लगा तो इन दो तारों को इन दो तारों में पावर सप्लाई देनी है तेपसिटर लगाने के बाद जैसे यह हमने कोमन बनाए रेड और बलेक यह दोनों कोमन है तो एक पावर सप्लाईस में हो जाएगी और जो एक हमारी अविद्ध के लिए रनिंग कितार में लगाना दोस्तों स्टार्टिंग की नहीं है इस से क्या जब हमसको पावर देंगे तो पंक्का चलने लग जाएगा जो दोस्तों मैं चला के दिखाता हूं आप मैं बीना मैंने यह इसको जोइंट को टेप नहीं किया दोस्तों आपने रोफर्ली टेप करना तो लोकि हमारा रोच का काम हम तो कल दो यह काम नहीं करना देखिगे दोस्तों धूस्तों जूमा कह добह दूस्तों यह नहीं होजुक्ष०ीर आपने प्रपर लिए तईपिंग करनी है फिर इस को प्रॉर बेनी है दोंस्तों ठीक है न दोस्तों यह दो दोस्तों कई बर वेंडिंग खराब होती है हम कैपिसीटर लगाते हैं तो यह देखिए किसी का मंखा उतार के लाया हूँ इसमें कैपिसीटर लगाया हुआ है न दोस्तों यह पंखा ठीक है दोस्तों पर एक मैं आपके जैनुवर जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि एक नया कैपिसीटर है इसको कट किया यह इन दो तारों में यहां पर इसको यहीं पर जोइंड कर दोगे तो आपका पंखा चलने लग जाएगा दोस्तों और ज्यादा आपको मगजमारी करने के जूरूत नहीं है ठीक है न दोस्तों यह है असान तरीका अगर वीडियो को अच्छी लगरे कुछ जानकारी है तो मेरे को और भी वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिलेगा ठैक्यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद